Good morning student. Welcome in science class. Today I will discuss magnetic effect of electric current. One effect is more chemical effect of electric current. इसमें क्या होता है कि इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर, वाटर किसमें सेपरेट हो जाएगा, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन आयन में। लेकिन ये केमिकल इफेक्ट्स आपके सिलेबस में नहीं है। हम मैग्नेटिक इफेक्ट की बात करने जा रहे हैं बेटा। इसमें क्या होता है, देखा होगा आपने एक क्रेन के थ्रू आयरन ऑब्जेक्ट को उठा उठाते हुए, इलेक्ट्रिक बेल आपने देखा होगा। तो इन सब चीज़ों में क्या कॉमन है, ये सब किसकी, ये इसमें क्या लगे हुए हैं, मैग्नेट लगा हुआ है। तो इसे हम ये किस पर, किसके बिहेव पर वर्क कर रही हैं, magnetic effect of electric current. तो when electric current pass through a wire it behaves like a magnet. ठीक है, ये किसकी तरह बिहेव करने लगेगा, मैग्नेट की तरह। इसे क्या कह रहे हैं, magnetic effect of electric current. समझ में आ गई मेरी बात? तो when electric current pass through a wire it behave like a magnet. अब कैसे हम देखते हैं इसको, लेटर सी कि इसकी डिस्कवरी किसने करी थी बेटा, इन्होंने करी थी हैंस क्रिश्चियन शेट ने और शेट ने। तो इन्होंने कहा कि जब हम किसी भी वायर में, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट जहाँ प्रोड्यूस होती है, वो अपने चारों तरफ क्या बना लेता है, मैग्नेटिक फील्ड जनरेट करने लगता है। ठीक है, उसका अलग-अलग शेप भी होता है, ये टेम्परेरी मैग्नेट बना लेता है, इसे कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट भी कहते हैं। ठीक है, तो when electric current pass through a wire it behave like a magnet, इसे कहते हैं magnetic effect of electric current. अब देखिए, ये देखिए यहाँ पर इनको इसकी जो डिस्कवरी किसने करी थी, तो इलेक्ट्रिक करंट और मैग्नेटिक फील्ड ये दोनों एक दूसरे को हम कह सकते हैं कि मैग्नेटिक इफेक्ट जो होगा, अगर हम कहें कि मैग्नेटिज्म क्या जनरेट कर सकता है इलेक्ट्रिसिटी, यस, इसके इसी पर वर्क करता है इलेक्ट्रिक जनरेटर। ठीक है, और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस मैग्नेटिज्म, जैसे हमने कहा सपोज that ये देखिए एक वायर है, वायर है, हम इसको इस तरीके से भी वायर के पास हम मैग्नेटिक नीडल ले गए, मैग्नेटिक नीडल में क्या होता है, हमें rest in north and south direction. ठीक है, और यहाँ पर थोड़ा छोटा सा मैग्नेट रुका होता है, लगा रहता है। Magnet always rest in north and south direction, ये मैग्नेट की प्रॉपर्टी है। तो मैग्नेट जैसे ही इस वायर के पास ये इलेक्ट्रिक नीडल, वो मैग्नेटिक नीडल इसके पास लाई गई वायर के पास, इसने तुरंत ही डिफ्लेक्शन शो करने लगी, मतलब ये अपने प्लेस से मूव करने लगी ये नीडल। इसे कहते हैं magnetic effect of electric current.
सोलेनाइड कैसे बन रहा है बेटा? ये देखिए, अगर हम एक आयरन नेल पर खूब सारे वायर लपेट दें, it behave like a magnet. ठीक है, electromagnet. Take around 75 centimetre long piece of insulated plastic और क्लोथ कवर्ड और enameled flexible wire and an iron nail, और इस पर हम जब लपेटते चले गए तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? मैग्नेट में कन्वर्ट हो जाएगा। The coil in the above activity behave like a magnet when electric current pass through it. ठीक है, और such coil are called electromagnet. यही पर वर ये पूरा magnetic effect of electric current है और इसी पर हमारी इलेक्ट्रिक वेल भी वर्क करती है। When when an electric current is pass through a wire it behave like a magnet. और ये ये जो होता है magnetum magnetism also generate electricity. ठीक है, तो ये दोनों एक दूसरे से बिल्कुल रिजेंबल कर रहे हैं। तो ये देखिए इसी के इसी पर वर्क करेगी इलेक्ट्रिक वेल भी। सो आपको I think you got both these two effect of electric current, magnetic effect and heating effect. Thank you, have a nice day.